अब देखिए, हम जानते हैं, यह हमने लिखा, हम जा, हम जानते हैं, वैसे भी हमने बताया इसके पहले कि हम जानते हैं कि जब कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर झुक जाती है। यदि ये देखिए अभिलंब की, सॉरी, यहाँ विरल माध्यम सघन माध्यम तो अभिलंब से की ओर झुक नहीं, अभिलंब से दूर हट जाती है। यहाँ गलत लिखा गया है, दूर हट जाती है। हाँ, अब ये सही हुआ। हम जानते हैं कि जब कोई प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। अगर हम इसी आपतन कोण का मान बढ़ाते जाते हैं तो अपवर्तन कोण का मान भी बढ़ता जाएगा। इसको बढ़ाएंगे ये भी बढ़ेगा, लेकिन एक स्थिति ऐसी आती है जब अपवर्तन कोण का मान और बढ़ा नहीं बढ़ा पाते हैं, या अपवर्तन कोण का मान बढ़ाने पर आर का मान 90 अंश यानी समकोण हो जाता है, तब आपतन कोण को ही क्रांतिक कोण कहते हैं। आइए देखिए, ये एक नॉर्मल फिगर है, ये क्रिटिकल एंगल का फिगर है। इसको कैसे समझेंगे कि सघन माध्यम यानी कांच, सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके संगत विरल माध्यम का अपवर्तन कोण समकोण होता है, उसे ही क्या कहते हैं, उसे ही क्रांतिक कोण कहते हैं, है ना। एक मिनट, यहाँ एक चीज और भी लिखना है। यहाँ अपवर्तन कोण, जिसके विरल माध्यम का अपवर्तन कोण यहाँ लिखना पड़ेगा, अपवर्तन कोण। अब सही हुआ। देखिएगा, अतः सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके संगत।